आसकार मैंने वह यूगल सुकला आयटी संस्क्रिद इन आरेन उपदारी स्कूल मूंबई यह जी मारा प्रोजेक्ट है यह गूगल डॉक एडवान्स फिचर पे है कि किस तरह से गूगल डॉक में हम अलग अलग फिचर्स को यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले हम तेरवाला कंटेंट्स के बात करेंगे इस लॉक में फ़र्स्ट पे यहां पे लिस्ट अप स्लो कॉस्ट ग्रामवारीन स्लो काज आयंस वर्फालाइं पैसे तीन हेटिंग दिख रहा है तो जैसे यह लॉक मैंने चार पेस का बनाने हुआ है इसलिए यहां पेस नमबर टू पेस नमबर त्री और पेस नमबर फॉर दिख रहा है लेकिन और भी बहुत सारे पैसे हम ले सकते हैं और पेस्ट या एक ही डाकुमेंट में अलग-अलग पेस का दिख रेटिंग बहता है उसको टेवलाफ कंटेंट आटोमेटिक लेता है तो वेरी इंट् संस्कित में वांग मैं अमत्पा इसको पढ़ने के लिए बनागे तो इसमें सबसे पहला है थे हम वांग मैं अप्राश्य चेप्टर का स्लोक लेंगे वने टाइप किया। और शबसे इंट्रेस्टिंग कि जा है कि मैने गूगल बेढ़ी समींदी ने टाइप किया, और यहां पर लाग्स पेस्ट किया। दूसरा स्लोख है रोगन्वे पूर को इसका है। और पिर दूसरी पीश पर grammar in लोक आजिए। कुछ questions, answer the following questions, आप देख सकते हैं कि जो यो answer the following question, तीसरे पे इसका heading है, इसको मैंने heading number या पे heading 3 दिया, और इसका font change गिया, 16 रखा, और जो दूसरे पीच पे heading है, grammar in slow class, इसको मैंने heading 2 दिया, और इसको भी same font दिया, और जो second page पे heading, list of slow class, इसको मैंने heading 1 दिया, इसका भी same font रखा, तिस तरह से, इसको हम यदि heading command में रखें, इसको इसके बाहर क्लिक करेंगे, या यहाँ पे क्लिक करेंगा, out of offshore page, यहाँ पे normal next दिक रहा है, लेकिन इसको हमने heading में दिया, heading में दिये हुए सभी page का heading को, वो automatic यहाँ पे table of content में डाल देता है, तो table of content लाने के लिए सबसे पहले, हमें सभी page का starting word heading में convert करना पड़ेगा, और heading में लेने के बाद हम यहाँ पे आएंगे, insert और develop content में और इससे क्लिक करेंगे, तो automatic वो सारे heading को content बना के देता है, और right side में उस setting का पर देता है, it's very interesting, अब देता है कि उस setting पर जाना है तो क्या करना पड़ेगा, जैसे यह first page में list of slow cards, तो यहाँ पे जैसे हम करसल लेके आएंगे अपना एक link यहाँ जैसे हम इस link क्लिक करेंगे, वो first page पे हमें list of slow cards लाले page पी लेके गए, दूसरा heading है grammar in slow cards, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे लिंक बन गया, इस पे क्लिक करेंगे तो हमारा दूसरा automatic grammar in slow cards खुल गया, तो थार्ट पेज में हमने question answers की और answer the following, इस पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ एक link बना, इस पे क्लिक किया, आटमेटिक हमें 3rd page पे गया, यह तो खले 3 page का document है, लेकिन हमारे पास बहुत से pages में, 50-60 pages, 100 page के document से, तो page number 69 पे जाने के लिए हमें सिर्फ उस heading पे क्लिक करो, आटमेटिक हमें उस page पे लेके जाए हो, तो it's very very useful, and दुसरी चीज़ विड़र इंशर्ट में जाने के बाद, header, header पे क्लिक करेंगे, तो इस ही page का heading यह वक पूल जाता है, और इसमें आने के बाद, हम यहाँ पे insert, और यह image, image, image पे क्लिक किया, upload from computer, तो हमें desktop पे save किया हो, लोग के आप ले लिया, और header में किसी word को type करने, या किसी photo को रखने का मतलब क्या है, वो हर page पे देखेगा, यह second page, लेकिन second page पे भी हमारा header देख रहा है, यह third page जहांभी वो header देख रहा है, तो header में किसी चिसको डालने का, header में किसी चिसको type करने का मतलब है, कि हर page पे दीखेगा, very interesting, then हमने यहाँ पे class 10 chapter लोग रखा है, इसको heading दिया, color दिया, यहाँ से, font change गया, ideal में रखा है, आपे normal text है, और background color आप दा page, तो अभी यह मैंने आप box में रखा हुए है, तो box का color लिए हम change कर सकते हैं, और background color में change कर सकते हैं, background color के लिए सबसे पहले हमें अपने text पे click करना है, या page पे click करना है, style में जाएंगे, और page setup में जाएंगे, page setup में जाएंगे, page setup जाने एक बाद ही पीच color दिख रहे हैं, यहाँ पे हम धे सारे colors हैं, तो मैंने इसमें यह वाला color रखा हुए है, light green too, तो दुसरे colors भी हम ले सकते हैं, जैसे हम इस पे click करेंगे, या इदर कहीं click करेंगे, तो automatic हमारे background का page okay किया, आप देख रहे हैं कि इसका color change हो गया, और इसका color change करने के लिए, जो box के अंदर है, इसका color change करने के लिए, हमें उपर ही icon दिखता है, अभी 3 dot में जा रहे हैं, और border color, background color, इसको click किया, तो इसमें मैंने यह color लिया हुए है, यदि हमें दूसरा कोई colors रहे हैं, तो हमें इसे क्लिक करेंगे, light orange 2, तो हमें पे क्लिक किया, automatic color change हो, इसका color change हो, तो हमें अपने ही प्रीच को अलगला colors दे सकते हैं, देन यह जो मेरा नाम दिख्राएं में सुखला, अर्ण प्रदार स्कूल, हमें पूर्टर में रखता हुए, तो insert में जाएंगे, और रिटर देन पूर्टर पे क्लिक करेंगे, तो नीचे की तरफ, उसी पेज में नीचे की तरफ हमारा नाम यह कुश इंफर्मेशन आड़ कर सकते हैं, तो दूसरे पीस में देहिते हम लिश्ट अब स्लोक आप लिए पे पे अडिर रख रखा है, तो संस्कीत पॉंट राया हुए, पन्वय पान्वय संस्कीत पॉंट अर्खा झाह सेम पॉंट रखा, और सम रासा प्रकूमें रखा, व्यू की तरह से हमने रख रा अफ्लोड किया और डाउनलोड करने के बाद यहां पर इंसर्ट और इंसर्ट इमेज अफ्लोड रहा है यहां पर रख दिया और यहां पर राट टेक्स करेंगे तो हम इमेज को कहीं भी लेकर जा सकते हैं फिरियर को चोटाबड़ा कर सकते हैं चोटा कर सकते हैं जो वी रिलिय TBन में इंसर्ट किया इसलिए यह पीडिये पेशंट में पर सिदेख Only食べ इस फैसलिए तो यहां हुआ है तो 1 2 3 4 5 तो सभी क्वेस्टिन पांचों लाइन हमने एक साथ टाइप किया और यहां पर नमबर लिस्ट में जैसे हम क्लिक करेंगे और यह पांचों लाइन एक सिंगल और स्ट्रेट लाइन में आता है इसी नमबर के अंदर तो हम यहां पांच में के बाद यहां पे हम रूल लिखा हुआ जिसको पर आटमेटिक 6 नमबर आजाएका और 6 नमबर के बाद यहां टाइप पे क्लिक करेंगे तो वह ABCD पे क्लिक हो जाएका तो इसको मैंने 6 दिया पे क्लिक किया तो ABCD भी आ लिए ते बाक्स के अंदर मैंने टेबल इंसर्ट किया जिसमे तीन कॉलम है बड़े बड़े और 6 रोल राइट फॉर इसको लेने के लिए आज आट आट आपक्स क्लिक करेंगे और इंसर्ट हो जाएंगे और यहां पे है टेबल टेबल से जितने भ तिस्ता से एड़ हुआ उसके बाद दूसरा तो तीन टाइट के मैंने क्वेस्टिन पूछें हैं अंसर चाहर टाइप के अंसर इन वान वर्ड इसका अंसर बच्चे इस बॉक्स में लिखेंगे जिसको हमने चाहर मर्क कर दिया हुआ है दूसरा बच्चे लिखेंगे इसके बाद लंबा कर दिया है अंसर ड्रैक करते हैं तो इस प्रकार से हमारा यह अंसर इन वान लाइन प्रेट हुआ और चूज़ देकर आप्स यहां पर परशा और दा पातला वी सीडी इंदी में इ इसको हमने दो माक कर रखा हैं चुकि दो अप्शनल क्वेस्टन्स याई किक माक हैं मैस्दपेर में भी मैं टाइप करते हैं मैं टाइप का यूज किया टाइप के कराण यह पूर अच्छी लाइन में दिख रहा है है इस तरह से अपने डाइपने टेबल को क्या किया है टेबल को मैंफ किया यहां...... यहां फो दोड़ा से इसको इसको लिखे गाए और यहां पे इस पे क्लिक करेंगे तो दोनों सेल एक साथ मर्ज़ों करके पूरा जाएगा तिस तरह से हमने यह टेबल को फॉर्मेटिंग दिया टेबल को छोटा बड़ा रखने के लिए अलग-अलग कमेंट्स चीज़ किये तिन वास्थ वीडियो यदि हमें इस साथ जो हमने डाकुमें यूटूब लिंक हमें अच्छा मिला हुआ है जो वीडियो है और उस वीडियो में पहुत ही अच्छा तो हम उस लिंक को यहां पर डाल सकते हैं तो मैंने छोटा सा टेबल अगें दो वीडियो फामोल इंफरमिशन और दूसरे सेल में क्लिक अंदर लिंक तो इसका मतलब कह है जैसे मैं इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर यूटूब लिंक मने डाल हुआ है तो यूटूब का वीडियो हमारे सामने खुल जाएगा जो उसी चीज को पढ़ा जाया है जो हमने डाकुमें टाइप किया हुआ है इसको मने म्यूट किया हुआ है इसको यहां स्टार दे यहां पर जो लिंक है इसका यूटूब लिंक है इसको हम कॉपी करेंगे और अपने डाकुमेंट में आ करते है यहां पर जो क्लिक आंद लिंक मने बास वह वर्ड टाइप किया उसके बाद उस वर्ड पर राइट क्लिक किया और राइट क्लिक करने के बाद यहां पर लिंक कॉप्स लाता है Link क्लिक करेंगे और इस बॉक्स में वो लिंक डाल देंगे तो हमारे यह जो बाट है आटोमेटिक ब्लू कबलर का होगा इसका मतलब कि वह यूतुब का लिंक इसमें आ गया कि तो जोह बहुत हुआ पर आएंगे, आटोमेटिक क्लिक करते ही वो लिंक इधर आ जाता है और इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा वीडियो को प्लाग जैस्ट अभी हमने देखा तो गुगल में टाइए हुए मैटल्स को हमकी भी उच्टा सकते हैं, इससे मैंने वहाँ पर वाड़ में चेल जाले है अग्सायर मैटल हमने टाइप किये हुए हम मुबाइल पे या अपने डाकुमेंट कीप में सब्सक्राइप करके रख सकते हैं और कभी भी हम इसको यहां से पॉपी करेंगे इससे सेलेट करके पॉपी करेंगे और अपने डाकुमेंट बलाके पेस करेंगे जरूद नहीं ज तब हम अपने डाकूमेंट ओपन करेंगे को वहां से कीप से कॉपी करेंगे और इस विदेखला करके सब प्रेस कर जाए इस तरह से हमारा यह टाकूमेंट थीन प्रेट का ही क्रेट हुआ लेकिन बहुत सारे बना सकते हैं इसमें सबसे अच्छा सबसे इंट्रस्टिंग तो यह बहुत ही useful है अलग-अलग headings को एक complete list बना करके और सामने automatic page number लिख देता है कुछ भी हमें setting करने की या click करने की रहत नहीं है लेकिन वो heading है first page का यहाँ पे heading font में होना चाहिए यह heading में नहीं है तो वो नहीं लेता है इस तरह से हमारा यह google doc advance का video create होता है project finish होता है thank you very much